Hello students, my name is Pankaj Pathania और बच्चों मैं आज आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आया हूँ। बेसिकली क्या है, फिजिक्स लैब वाइवा क्वेश्चंस। जब भी एक्सटर्नल हमारे एग्जाम होते हैं तो वाइवा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, आपको परफॉर्म भी करना होता है और उसमें एक वाइवा जो है बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो मैं कुछ एक्सपेरिमेंट्स जो कि मैंने अपने यूट्यूब चैनल में भी मतलब एक्सपेरिमेंट परफॉर्म डेमो जो है वो अपलोड कर रखे हैं, और उसके, उसके बाद जो है वो वाइवा के जो मतलब मीन्स कि क्या क्या वाइवा के क्वेश्चन पूछे जाते हैं एक्सटर्नल एग्जाम में या फिर, या फिर इंटरनल, वो मैं आज डिस्कस करने जा रहा हूँ। तो बेसिक तो जो मेरे यूट्यूब चैनल को प्लीज़ आप सब्सक्राइब कीजिए और अपने सजेशन दीजिए। और आज जो हम बेसिकली जो बेसिक जो कुछ इंपॉर्टेंस जो हमारे, हमारे एक्सपेरिमेंट्स हैं उनका वाइवा के क्वेश्चंस क्या-क्या पूछे जाते हैं और आपको किस तरह से आंसर देना है, ठीक है, और क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान में जो है वो रखनी है, ठीक है। तो सबसे पहले फिजिक्स लैब वाइवा क्वेश्चंस क्या-क्या हम कवर करेंगे। ऑलरेडी मैंने इनके वीडियोस जो है वो मतलब अपलोड कर रखे हैं। Pathania Physics Lectures मेरा यूट्यूब चैनल का नाम है, ठीक है बच्चों। तो अब हम बात करते हैं first is Newton ring experiment, और ये थ्योरी में भी है न्यूटन रिंग एक्सपेरिमेंट। उसके बाद to, to determine the wavelength of light using single slit and diffraction grating. उसके बाद हम डिस्कस करेंगे viva questions to verify Stefan's law by electrical method. और उसके बाद फोर्थ है using Hall effect calculate the characteristics of semiconductor. बहुत सारी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं कि वो पी टाइप का है या एन टाइप का है, मोबिलिटी क्या है सेमीकंडक्टर की, हॉल कोएफिशिएंट क्या है, ये सब चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। और एक और हम एक्सपेरिमेंट लेके जो to calculate the energy band, band gap of semiconductor using four probe method. उसके बाद हम डिस्कस करेंगे टू फाइंड the resistivity और the specific resistance of unknown materials using Carey Foster bridge. फिर हम बात करेंगे to study the variation of magnetic field along the axis of the coil and estimate the radius of the coil. फिर नोडल स्लाइड एक्सपेरिमेंट है जहां पे हम कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज का फोकल लेंथ कैलकुलेट करते हैं, और फिर specific rotation of cane sugar solution. तो एक एक करके हम डिस्कस करते हैं। तो पहले तो हम यदि बात करें तो सबसे तो वाइवा में क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं न्यूटन रिंग एक्सपेरिमेंट, और बहुत इंपॉर्टेंट है, थ्योरी भी इस बच्चे इस पे हमने डिस्कस कर रखा है। तो न्यूटन रिंग एक्सपेरिमेंट में हमें क्या कैलकुलेट करना होता है, to determine the wavelength of, to determine the wavelength of, wavelength of sodium light. और भी एप्लीकेशन है बच्चों, जैसे कि हम, अ, किसी अननोन मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी कैलकुलेट कर लेते हैं, पर हम पहले इसकी बात करेंगे कि to determine the wavelength of sodium light. तो इसमें जो बेसिकली सबसे पहले क्या-क्या चीजें आपको ध्यान रखनी है, आपको पहले एक तो एम बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, एम आपको बिल्कुल, और एम के बजाय आपको अपरेटस यूज्ड, और उसके बाद आपको प्रिंसिपल, और उसके बाद उसकी वर्किंग क्या। तो प्रिंसिपल, ये सब चीजें यदि आपको पता है तो आपके वाइवा में अच्छे मार्क्स आएंगे बच्चों, ठीक है। तो पहले हम बात, और बात है इंप्रेशन का भी है कि इंप्रेशन अच्छे जाएगा यदि आपको प्रिंसिपल पता है क्लियरली और आप उसको एक्सप्लेन कर पा रहे हो, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो पहले हम बात करते हैं न्यूटन रिंग एक्सपेरिमेंट। तो इसका प्रिंसिपल क्या है, इसका जो इसका जो प्रिंसिपल है वो है इंटरफेरेंस। सिंपल सी बात है कि इंटरफेरेंस, और आपसे पूछ सकते हैं कि what is interference, ठीक है। उसके बाद अब इंटरफेरेंस कैसे प्रोड्यूस होती है, तो इंटरफेरेंस है क्या बच्चे, it is the, it is the modification, modification of intensity, intensity of light when, when two or more, two or more rays या आप वेव्स बोलो are interfering, interfering to each other. Simple सा मतलब है कि it is the modification, जब दो या दो से ज्यादा, जो टू, टू, टू वेव्स और मोर देन टू, मतलब सोर्सेज, टू सोर्स या दो सोर्स से ज्यादा जब वो आपस में इंटरफेयर करते हैं, सुपर इंपोज करते हैं, तो उनकी इंटेंसिटी क्या होती है, that will be redistribute, means कि एनर्जी will be redistribute. और किसी पोजीशन पे क्या होता है, इंटेंसिटी मैक्सिमम होती है, मतलब ऐड होती है, और कहीं पे मिनिमम होती है। तो जो मैक्सिमम जो है वो that is constructive interference, constructive interference and destructive interference.
and destructive interference. ठीक है, तो इसकी कंडीशन है कि जब path difference between the two wave is, um, even multiple of lambda by 2, that is the constructive interference and that is the destructive interference, मतलब odd multiple of lambda by 2, यदि path difference odd multiple of lambda by 2 हो तो हमें इंटरफेरेंस। और फिर आपसे क्वेश्चन क्या पूछ सकता है कि इंटरफेरेंस की कंडीशन क्या है, तो वो है सोर्स क्या होना चाहिए, should be coherent, should be coherent और मोनोक्रोमेटिक। तो सोडियम लाइट क्या है, एक मोनोक्रोमेटिक सोर्स है जो कि सिंगल वेव, सिंगल वेवलेंथ की लाइट को प्रोड्यूस करता है। और कोहेरेंट ऐसा सोर्स जो कि कांस्टेंट फेस, फेस डिफरेंस की वेव्स को प्रोड्यूस करता है। तो ये तो बिल्कुल क्लियर है, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछेंगे। अच्छा, अब थोड़ा सा जाते हैं न्यूटन रिंग एक्सपेरिमेंट। अब, अब हम क्या बात करेंगे, उसमें एक प्लानो कन्वेक्स लेंस लेते हैं, क्योंकि ये थिन फिल्म इंटरफेरेंस पे ये बेस्ड है, वेज शेप थिन फिल्म के ऊपर ये बेस्ड है। उसमें क्या है, हम एक सोर्स से हम क्या करते हैं बच्चों, दो कोहेरेंट सोर्स हम प्रोड्यूस कर, एक सोर्स ये हो गया अपर सरफेस, ये क्या है, थिन फिल्म है, और इससे हम जो है वापस एक रे जो है वो लोअर सरफेस से और एक अपर सरफेस से दो सोर्स एस वन और एस टू जो वो प्रोड्यूस करते हैं, और इक्वल थिकनेस के पॉइंट, इक्वल लोकस के पॉइंट जो है वो थिकनेस के पॉइंट क्या करते हैं, एक बच्चों रिंग प्रोड्यूस करते हैं जब हम यहाँ पे स्पेक्ट्रोमीटर की हम यहाँ पे बात करते हैं। तो सिंपल सा बात है कि यहाँ पे आपको रिंग्स मिलेंगी ब्राइट एंड डार्क, आपको उनका सिर्फ रेडियस कैलकुलेट करना है, मींस कि डायमीटर कैलकुलेट करना है। यदि आपको डायमीटर पता है तो आप जो है वो वेवलेंथ कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, तो इसके लिए क्या है, ये that is the, जैसे हमारे पास this is the your first, second, third and that is four, that is first ring, second ring, third ring and four ring, and that is five and that is six. Suppose करो this is the dark ring, five, five and six. तो हम क्या करेंगे, इसका लैम्डा जो है that is diameter of n plus p minus diameter of n upon four P R. P जो है वो हम कंसेक्यूटिव रिंग है, जैसे कि हम ले रहे हैं थर्ड, सिक्स, नाइन, ट्वेल्व, तो इनके बीच का डिफरेंस कितना है, 3 है, तो पी यहाँ पे कितना हो गया, 3 हो गया, आर कितना हो गया, radius of curvature that is 900 mm हम लेते हैं बच्चों, जो अपने लैब में 900 mm हम बेसिकली यूज करते हैं। और ये mm में है तो हम क्या करते हैं, इनका डायमीटर कैलकुलेट करते हैं। जैसे ये थर्ड रिंग है, यदि एन इज 3 तो एन प्लस पी कितना हो गया, 6 रिंग माइनस थर्ड रिंग का डायमीटर 4 और 3 और आर कितना हो गया, 900 mm। तो इसी तरह से हम वेवलेंथ कैलकुलेट कर सकते हैं। फिर then 9 and 6, 12 and 9 and the 15 and 12, इस तरह से हम एवरेज लेके फिर हम वेवलेंथ कैलकुलेट कर पाते हैं। तो हमें सिंपल डायमीटर कैलकुलेट करना है बच्चों। डायमीटर मींस कि यदि हमें ये ओरिजिन है तो यदि थर्ड रिंग की हम बात करें तो ये हो गया हमारे पास थर्ड रिंग, यहाँ पे क्रॉस सेक्शन, यहाँ पे हम यहाँ पे क्रॉस वायर को सेट करेंगे, इसका मेन स्केल और वर्नियर स्केल की रीडिंग पढ़ेंगे, इसकी मेन स्केल और बर-, बर-, वर्नियर स्केल की रीडिंग पढ़ेंगे। तो सपोज करो डेट is, uh, B है और ये ए है, तो that is A minus B कितना हो गया, diameter of the third ring. इस तरह से बहुत ईजी है। तो ये सब चीजें आपको लर्न करनी पड़ेंगी। और ये प्लानो कन्वेक्स लेंस और ग्लास प्लेट के बीच में थिन फिल्म है, जो कि एक सोर्स को डिवीजन बाय एम्पलीट्यूड मेथड से हम एक सोर्स से दो सोर्स प्रोड्यूस करते हैं और इसमें हम इंटरफेरेंस पैटर्न जनरेट होता है और इस इंटरफेरेंस पैटर्न से हमें डार्क और ब्राइट रिंग मिलती हैं। अब ये सर्कुलर क्यों है, क्वेश्चन पूछा था, क्योंकि इक्वल थिकनेस के जो लोकस ऑफ पॉइंट है that will produce the ring. ये थिकनेस टी वन, यदि ये थिकनेस है तो ये यहाँ पे भी ये थिकनेस सपोज टी टू है, यहाँ पे भी टी टू, तो आप मतलब ये समझ लीजिए कि इस तरह से हम बात करेंगे प्लानो कन्वेक्स लेंस जो है वो ग्लास प्लेट के ऊपर है, तो इस पूरे में हम देखेंगे ऊपर से तो इक्वल थिकनेस के जो पॉइंट है वो क्या करेंगे, एक, एक सर्कुलर रिंग बनाएँगे। ठीक है बच्चे, डार्क और ब्राइट फंक्शन। ठीक है, अब हम बात करते हैं नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट की। तो ये क्वेश्चंस आपको लर्न करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है to determine the, to determine the wavelength of, wavelength of spectral line of mercury and laser using diffraction grating.
ठीक है, इसमें हम लेजर की लाइट को सिंगल स्लिट से भी हम क्या करते हैं, कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, तो अब इसमें जो है लेजर, अब इसमें क्या-क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन की वेवलेंथ क्या है, what is diffraction grating क्या है, what is laser, what is the spectral line of mercury. तो ये क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं। तो अब इसका जो प्रिंसिपल है वो है बेसिकली डिफ्रैक्शन। सबसे इंपॉर्टेंट है कि what is what is diffraction. It is the, it is the bending of light, bending of light from sharp edges, slits and obstacle. ठीक है बच्चों, और इसमें कंडीशंस क्या है, मींस कि आप ये बोले कि यदि हमारे पास स्लिट है तो ये सोर्स है, तो एक्चुअली क्या होना चाहिए, जो स्क्रीन में है वो यहाँ पे लाइट आनी चाहिए, बट ये क्या है, ज्योमेट्रिकल शेडो रीजन में भी, उस ऑब्जेक्ट के ज्योमेट्रिकल शेडो रीजन में भी इंटेंसिटी को क्या होता है, मतलब लाइट जो है वो रीडिस्ट्रीब्यूट होती है, इंटेंसिटी क्या होती है, रीडिस्ट्रीब्यूट होती है। और ये हमारे पास स्लिट की विड्थ हमारे पास सपोज करो डी है, ठीक है, और डी जो है यदि हम सिंगल स्लिट की बात करें तो डिफ्रैक्शन की कंडीशन क्या है, D is approximately equal to the wavelength of light. तो डिफ्रैक्शन क्या होगा, फिनोमिना अकर होगा, and lambda is D is equal to lambda. और इसी तरह से हम इसकी कंडीशन क्या है, ए साइन थीटा, यदि ये हमारे पास डी जो है that is a, sorry that is a D, D sine theta is equal to N lambda. अब हम यहाँ, यहाँ पे डी पता है, थीटा यदि हम यहाँ पे कैलकुलेट कर ले तो हमें फर्स्ट ऑर्डर, एन सपोज करो फर्स्ट ऑर्डर है, तो ये बेसिकली ब्रैग्स लॉ है बच्चों। तो लैम्डा जो है that is basically D sine theta upon one. The single slit है तो यहाँ पे डी की वैल्यू आपको गिवन होगी, वो आपको पुट करनी है, और थीटा आपको कैलकुलेट करना है। बहुत सारे तरीके से आप थीटा जो है वो यहाँ पे एंगल कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे कि यदि हम बात करें यहाँ से यदि डिफ्रैक्शन है तो फर्स्ट मैक्सिमा मतलब in case of X M in the both side, तो यहाँ पे सेंटर से हमारे पास ये बहुत, ये जो एक्स एम है first minima in case of single slit और first maxima from the centre in case of grating. तो ये क्या करना है, जैसे इस तरह का पैटर्न हमें मिलेगा, डिफ्रैक्शन का, ठीक है। तो ये अब, अब हमें ग्रेटिंग की बात, तो यहाँ पे जो फर्स्ट मिनिमा है in case of single slit, और ये एक्स एम जो है वो मैक्सिमा है जब हम ग्रेटिंग की बात करते हैं, ठीक है। तो इसके बीच का डिस्टेंस हमें एक्स एम पता है और डी जो है वो डिस्टेंस पता है, एक्स एम पता है, तो हम क्या कर सकते हैं, ये थीटा एंगल कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे? Sine theta is equal to X M upon X M square plus D का स्क्वायर। यहां से हम थीटा कैलकुलेट कर सकते हैं और स्केल से हम ये एक्स एम जो वो मेजर कर, कर लेंगे, ठीक है, स्क्रीन में। अब हम बात करते हैं सिंगल स्लिट की, इसी तरह से हम बात करते हैं ग्रेटिंग की। ये तो मिनिमा के केस है सिंगल स्लिट में, और जब हम ग्रेटिंग की बात करते हैं तो डी is equal to ये हो जाता है A plus B, that is in case of grating. Grating होता क्या है बच्चों, ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं। Grating is nothing, it is the combination of N slits. तो विजिबल रेंज के लिए एन स्लिट्स मींस कि that is N slits, ये कॉम्बिनेशन है एन स्लिट्स का। तो एन स्लिट्स का जो कॉम्बिनेशन मींस कि that is, ये हमारे पास स्लिट्स है S one, S two, S three. तो ये जो ओपेक पोर्शन और ये, ये ट्रांसपेरेंट पोर्शन और ये ओपेक पोर्शन, तो इसकी विड्थ ए है, इसकी बी है, तो ए प्लस बी क्या है, ग्रेटिंग एलिमेंट है। तो विजिबल रेंज में अप्रोक्सीमेट हम लेते हैं 15,000 स्लिट्स या लाइंस पर इंच या पर सेंटीमीटर, ठीक है। तो इसमें हम ए प्लस बी हमारा कितना हो गया, 2.54 अपॉन 15,000 सेंटीमीटर, ठीक है। तो लेजर की हम यदि बात करेंगे तो लेजर की वेवलेंथ, और यदि स्पेक्ट्रल लाइन ऑफ मरकरी की बात करेंगे तो वहां पे रेड से लेके, सॉरी वॉयलेट से लेके ग्रीन तक हम बात करें, ठीक है। तो वॉयलेट, ग्रीन, ब्लू, इन किन्हीं तीन का आपको क्या करना है बच्चों, वेवलेंथ कैलकुलेट करनी। किसी भी कल-, कलर के लिए आपको बोल सकते हैं कि वेवलेंथ कैलकुलेट करिए, तो आपको क्या करना है, आपको ये थीटा यहाँ पे कैलकुलेट, हाँ ये हो सकता है कि थीटा कैलकुलेट करने का तरीका और हो, आपके पास स्केल हो जो कि डिग्री में एंगल को मेजर कर ले। तो ये ए प्लस बी आपको गिवन होगा, तो A plus B sine theta is equal to N lambda. यदि मैक्सिमा, फर्स्ट ऑर्डर मैक्सिमा की बात करेंगे तो ये लैम्डा इस तरह का आपको पैटर्न जो है वो दिखेगा। आपको यहां से एंगल कैलकुलेट करना है, ऐसे भी कर सकते हैं और आपको स्पेक्ट्रोमीटर के थ्रू भी हम बात करते हैं बच्चों। तो ए प्लस बी पता है, साइन थीटा पता है, तो लैम्डा आप यहां से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आपको यहां पे डिफ्रैक्शन ग्रेटिंग क्या है और वेवलेंथ का पूछ सकते हैं आपको। तो what is wavelength, ये क्या है, it is the distance between two successive trough and the और द और सक्सेसिव क्रस्ट, अंडरस्टैंड। तो वेवलेंथ, फ्रीक्वेंसी की हम बात करेंगे, फ्रीक्वेंसी पूछ सकते हैं, what is frequency, what is wavelength, what is diffraction, what is diffraction grating, what is the wavelength of this visible region, range क्या है, that is the 400 nanometers to that is basically 600 nanometers, ठीक है। कहीं पे कई कई बार ये हम 300 नैनोमीटर से भी कंसीडर कर लेते हैं visible range, that is the red and this is the visible, ठीक है। उसके बाद ये इस आगे बढ़ोगे तो I R होगा, इस तरफ होगा तो विजिबल होगा। तो ये क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है, डिफ्रैक्शन ग्रेटिंग, ठीक है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट जो है हमारे पास, जो हम बात करते हैं नेक्स्ट हम बात करते हैं कि अब हमारे पास जो थर्ड वाला है वो है हॉल इफेक्ट। हॉल इफेक्ट ले लो। अच्छा, हॉल इफेक्ट एक्सपेरिमेंट में हम क्या करेंगे बच्चों? हॉल इफेक्ट एक्सपेरिमेंट में आपको जो दिया, आपसे पूछा जाएगा कि आपको इसका एम क्या है। तो पहले हम to study the Hall effect and calculate the, calculate the, calculate the carrier density, carrier density, Hall coefficient, Hall coefficient and mobility of semiconductor, and mobility of semiconductor, ठीक है। तो अब हम यहां पे कैरियर डेंसिटी की बात करें, हॉल कोएफिशिएंट्स की बात करें और उसके बाद हम बात करें एंड मोबिलिटी। ये सेमीकंडक्टर की प्रॉपर्टीज बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी हम सेमीकंडक्टर का यूज करते हैं तो हमें पहले सेमीकंडक्टर की ये, ये जो प्रॉपर्टीज ये पता होना चाहिए, ठीक है बच्चों। तो हमें इससे हॉल एक साइंटिस्ट था, उन्होंने एक इफेक्ट, एक एक्सपेरिमेंट डिजाइन किया जिससे कि हम बहुत इजीली ये कैरियर डेंसिटी, हॉल कोएफिशिएंट और, और mobility, that is the carrier, carrier mobility जो है वो हम कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं कि ये हॉल इफेक्ट है क्या। हॉल इफेक्ट है कि यदि हमारे पास ये कोई एक सेमीकंडक्टर है, ठीक है, ये हमने कोई सेमीकंडक्टर ले लिया है, इसको अच्छे से हम बनाए इस तरह से। ये हमारे पास सेमीकंडक्टर है, ठीक है, अंडरस्टैंड। यदि हमने यहाँ पे ये एक्स एक्सिस है, ठीक है, ये हमारे पास जेड एक्सिस है, सपोज करो this is your Z और ये हमारे पास वाई एक्सिस, अंडरस्टैंड। तो यदि इस सेमीकंडक्टर पे यदि हमें एक्स डायरेक्शन में हम करंट अप्लाई कर देते हैं, ठीक है, और परपेंडिकुलर डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड जेड डायरेक्शन में हम magnetic field I X in the X direction and B Z is the क्या है, मैग्नेटिक फील्ड है। तो मैग्नेटिक फील्ड क्या करेगा, लॉरेंज फोर्स। यदि यहां पे चार्ज कैरियर यदि इलेक्ट्रॉन है या होल है सेमीकंडक्टर के इसमें, सपोज करो इलेक्ट्रॉन है, तो इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, ये जो फोर्स है लॉरेंज फोर्स लगा के यहां पे जो है वो इलेक्ट्रॉन जो है वो रीडिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा in the direction of Y, ठीक है। मींस कि Stephens sorry Fleming left hand rule कि यदि हमने इस एक्स, एक्स डायरेक्शन में करंट अप्लाई किया है और इस जेड डायरेक्शन में परपेंडिकुलर में हमने मैग्नेटिक फील्ड की है, तो चार्ज कैरियर पे फोर्स लगेगी और negative will be accumulate on the one side and the positive जो है वो अनदर साइड जो है वो एकोमुलेट हो जाएगा, और यहाँ पे एक इलेक्ट्रिक फील्ड होगी जिससे हम बेसिकली होल वोल्टेज मल्टीमीटर से हम इसको नोट कर लेंगे। तो ये हॉल वोल्टेज हमें मिल जाएगी। इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं हॉल इफेक्ट, ठीक है। अब हम यदि बात करें हॉल इफेक्ट की, तो इसमें हम बात करते हैं कि what is hall coefficient, क्योंकि हमें करंट पर्टिकुलर करंट पे हमें क्या मिल जाएगा बच्चों, हॉल वोल्टेज मिल जाएगा। बी जेड हमें पता है, ठीक है, B Z is given, thousand goes आप रख लीजिए, करंट आपने अप्लाई कर रखा है, डिफरेंट डिफरेंट करंट पे हमें हॉल वोल्टेज मिल जाएगी। तो हम यहां से हॉल कोफिशिएंट मींस कि this the the जो, जो कि इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन है वो डिसाइड करेगा पी टाइप है एन टाइप है। यदि पॉजिटिव है तो पी टाइप सेमीकंडक्टर है, यदि नेगेटिव है तो एन टाइप है। और आर एच जो है वो basically B H upon I multiply by thickness of the semi, semiconductor, जो कि आपको गिवन होगी, और यहां से ये मैग्नेटिक फील्ड आपको गिवन होगा।
ठीक है। और यदि आर एच पता है तो हम यहाँ से आर एच कैरियर कॉन्सेंट्रेशन भी निकाल सकते हैं, ठीक है। That is, that is a range of ten to raise to twenty two in case of semiconductor, metal case में ten to raise to twenty six और इंसुलेटर में और भी कम होगी। तो आर एच हमें पता चल जाएगा, तो हम यहाँ पे एन कैरियर कॉन्सेंट्रेशन तो हम निकाल सकते हैं ई आर एच, और ई जो है that is one point six into ten के माइनस नाइन कूलम, ठीक है। अब यदि ये पता है तो हम र-, क्या कर सकते हैं, रेजिस्टिविटी बी एच पता है, आई पता है, डी बी अपॉन एल, ये है थिकनेस और width, width of the semiconductor, thickness of the semiconductor, और ये L is the length of the semiconductor. ये आप चीजों बच्चों गिवन होगा। और बी एच और आई आप जो है वो ग्राफ प्लॉट करके बी एच और आई जो आपको एक करंट आपको वेरी करेंगे बी एच मिलेगा, जैसे 1 ampere, 2 ampere, 3 ampere, 4 ampere. Already मैं ये एक्सपेरिमेंट करवा चुका हूं आपको, वीडियो इसका, इसका अपलोडेड है, ठीक है। तो ये कैसे आया, ये, ये फार्मूला मैंने उसको उसमें बता रखा हुआ है, ठीक है। तो ये रो आपका, आपका रेजिस्टिविटी मिल जाएगी और मोबिलिटी जो है that is R H by resistivity. तो इससे आपको मोबिलिटी भी मिल जाएगी। मोबिलिटी आपको की डेफिनेशन भी पूछ सकते हैं कि what is the mobility, और ये मोबिलिटी जो है वो बेसिकली जो है वो कि, आ, कितनी drift velocity upon electric field, that is basically mobility. तो ये चीजें आपको कि what is different, what is drift velocity, what is electric field, ये सारे जो है वो आपको क्वेश्चन जो है वो बन सकते हैं। कोई भी आपको एक्सटर्नल एग्जामिनर ये क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं स्टीफन्स लॉ की। एक और एक्सपेरिमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, to verify the Stefan's law, to verify the Stefan's law. Stefan's law को वेरीफाई करना है। अब स्टीफन्स लॉ है क्या? ये आपने ब्लैक बॉडी रेडिएशन स्पेक्ट्रम जो मैंने पढ़ाया है उसमें ये स्टीफन्स लॉ भी है, ठीक है। तो स्टीफन्स लॉ क्या बोलता है कि कोई भी यदि ब्लैक बॉडी या नॉन ब्लैक बॉडी है, सपोज करो ये हमारे पास कोई एक, आ, ठीक है, कोई एक ब्लैक बॉडी या नॉन या, या बल्कि टंगस्टन का फिलामेंट हम यूज करते हैं, तो अमाउंट ऑफ power radiated is proportional to the fourth power of temperature. Energy per unit area per second is proportional to the, जो कि एनर्जी रेडिएट कर रहा है ये ब्लैक बॉडी या नॉन ब्लैक बॉडी एट पर्टिकुलर पॉइंट, ये power is proportional to the fourth power of temperature. तो किसी भी, ये तो ब्लैक बॉडी का ये कॉन्सेप्ट है, यदि कोई भी नॉन ब्लैक बॉडी है तो उसको हम ऐसे लिखते हैं टी अल्फा, ठीक है। हम यहां पे टंगस्टन जो कि 800 केल्विन पे ग्लो होता है, अंडरस्टैंड। तो यहां से हमें सराउंडिंग का टेम्परेचर को निगलेक्ट करके हम सीधा टी, टी क्या है, इस बॉडी का टेम्परेचर है। तो हम क्या करेंगे इसके लिए, तो ये पावर एंड टी, तो हम यहां से इसको, तो इसको लिख लें P is equal to C T alpha, और दोनों तरफ 10 की बेस का लॉग आप ले लीजिए, alpha log T plus log C। तो ये बन गया y is equal to M X plus C, equation of line. और यदि m, यदि अल्फा जो है वो 4 आ जाए स्लोप, मतलब कि लॉग p और लॉग t का, मतलब कि यदि हम यहां पे बात करेंगे कि लॉग पावर और लॉग t का हम ग्राफ प्लॉट करेंगे और ये लाइन आएगी स्ट्रेट लाइन और उसका स्लोप जो है वो 4 आ जाए तो हम स्टीफन्स लॉ को प्रूव कर पाएंगे। तो इसका मतलब कि स्टीफन लॉ जो प्रूव हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें हमें क्या करना होता है बच्चों, देखो पावर तो हम कैलकुलेट कराते हैं कि वोल्टेज और करंट, जैसे हम रियोस्टेट से करवा रखा है मैंने कि रियोस्टेट से हम वेरी करेंगे वोल्टेज और करंट को नोट डाउन करेंगे, तो V I B multiply by I जो पावर आएगा, और फिर हम एक ट्रिक लगाएंगे टेम्परेचर को भी कैलकुलेट करने के लिए, ठीक है, अंडरस्टैंड। वो किस लिए, वो क्या कैसे, हम यहां पे जस्ट ग्लो पे रेजिस्टेंस कैलकुलेट कर लेते हैं बी और आई ओम्स लॉ से, ठीक है बच्चों। उसके बाद हम जस्ट ग्लो से फुल ग्लो पे रेजिस्टेंस एट एनी टेम्परेचर कर लेते हैं। फिर इस आर जी को 3.9 से डिवाइड करके आर जीरो डिग्री सेंटीग्रेड या 273 केल्विन हम बना देते हैं। तो ये R T upon R zero मतलब कि जीरो हम यहां से कैलकुलेट कर लेते हैं, और स्टैंडर्ड टेबल जो आपको गिवन होगा उसमें R T upon R naught के कॉरस्पॉन्डिंग टेम्परेचर की वैल्यू गिवन होगी, जिससे कि हम टेम्परेचर की वैल्यू को नोट कर लेंगे। उसका लॉग लेके और पावर का लॉग लेके हम कैलकुलेट कर सकते हैं क्या, ये slope that is equal to the 4। तो हम इससे वेरीफाई कर सकते हैं स्टीफन्स लॉ। उसके बाद हमारे पास एक और एक्सपेरिमेंट है, इंपॉर्टेंट है, वो है to study the, to study the variation of, variation of magnetic field magnetic field and calculate the, calculate the radius of coil. बहुत अच्छा एक्सपेरिमेंट, इसका भी मैंने अपलोड कर रखा है वीडियो। इसमें हम क्या करते हैं कि कोई कॉइल है, उसका हम क्या करते हैं, ये एक्सिस है कॉइल की, एक्सिस के अराउंड हम सेंसर से यहाँ पे करंट फ्लो का करवाते हैं और, और करंट फ्लो होगा तो मैग्नेटिक फील्ड भी जनरेट होगी। तो मैग्नेटिक सेंसर से हम क्या करेंगे, मैग्नेटिक फील्ड को क्या कर लेंगे, सेंस कर लेंगे। तो पर्टिकुलरली हम यहां से देखिए तो यहां पे सपोज करो हमने 10 पे रखा है इसको, एक्सिस 1 से लेके 0 से लेके 10 एंड that is 20। तो हम क्या करेंगे बच्चों, तो को-, इसका प्रिंसिपल क्या है, बायोट सेवर्ट लॉ। इसका प्रिंसिपल आपको ध्यान रखना है, बायोट सेवर्ट लॉ। वो क्या बोलता है कि Biot Savart law, it, it given the magnetic field of, of a wire which carry the current I at any, any position. कहीं किसी भी पोजीशन पे हम मैग्नेटिक फील्ड को कैलकुलेट कर सकते हैं यदि हम करंट यहां से फ्लो होता है। तो सेंटर पे मैक्सिमम करंट होगा, जैसे हम सेंटर से दूर जाएंगे तो, तो मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू, तो इस तरह से हमारे पास एक कर्व आएगा। ये है एक्सिस, आपको गिवन होगा 0 से लेके ये 10 पे सपोज का सेंटर तो 20, तो 1 इस तरह से हम क्या करेंगे, यहां से इ-, इ-, ये ग्राफ का प्लॉट आएगा बायोट सेवर्ट लॉ के अकॉर्डिंग मैक्सिमम यहां पे आएगा which of field, ठीक है। उसका मैक्सिमम के बाद हम जो है वो इसका रेडियस ऑफ कॉइल को कैलकुलेट करने का तरीका है कि आप स्केल लीजिए और यहां से एक लाइन ड्रॉ करिए स्ट्रेट, जहां से the nature of the curve will be changing, उसे बोलते हैं point of inflection. Point of inflection. इस पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन से हम ये जैसे ये सपोज करो 8 है, सपोज करो this is 10 11 12 13 14, ये 14 है, 9 8 7 6, ये 6 पे है, तो 6 minus 14 that is the 8 centimetre is the radius of this coil, ठीक है। और इसमें एक और भी है तरीका, यदि हम यहां से बात करें थोड़ा सा कि एक और तरीका है, यदि हमने बायोट सेवर्ट लॉ यदि आप बच्चों ने पढ़ा होगा तो Biot Savart law is, is equal to B, B क्या है Biot Savart law, B is mu naught N I upon ये A square plus X square. तो यदि हम सेंटर की बात करेंगे तो ये ए आ जाएगा, ठीक है। तो ये बेसिकली ए आ जाएगा, A N is the I तो गिवन करंट है और I is the coil कितनी है कॉइल जो है और म्यू नॉट is permeability, तो ए इज द रेडियस, तो यहाँ पे मैक्सिमम, तो A is equal to mu naught given है, N coil, number of coil, और ये हमारे पास बी मैक्सिमम। इस तरह से भी हम रेडियस को कैलकुलेट कर सकते हैं। म्यू, म्यू नॉट आपको गिवन है, पता है, कांस्टेंट है, एन पता है, आई आपको पता है, बी मैक्सिमम की वैल्यू आपको पता है बच्चों, ठीक है। तो आप रेडियस ऑफ कॉइल कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इस तरह से दोनों से आप वेरीफाई कर सकते हैं। तो आपको वाइवा में क्वेश्चन मैंने आपको बता ही दिया, what is magnetic field क्या होती है, बायोट सावर्ट लॉ क्या होता है, एम्पियर सर्किटल लॉ क्या है, ये सब चीज़ें आपको एक स्टैंडर्ड डेफिनेशन इनकी याद करनी है, आपसे कुछ भी पूछ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा है, नेक्स्ट जो हम डिस्कस करते हैं वो है टू कैलकुलेट द, हाँ, हाँ, टू बहुत इंपॉर्टेंट है, टू स्टडी द, नहीं, to calculate the, calculate the energy band gap of, energy band gap of semiconductor, semiconductor using four probe method. ये ऑलरेडी मैंने वीडियो इसका बच्चों अपलोड कर रखा है, प्रोब मेथड। तो इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम क्या, क्या करेंगे, एनर्जी बैंड गैप, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो एक पैरामीटर है एनर्जी बैंड गैप, जिससे कि हम सेमीकंडक्टर की ऑप्टिकल प्रॉपर्टीज को हम स्टडी कर सकते हैं। तो एनर्जी बैंड गैप कैलकुलेट करने के लिए ये फोर प्रोब मेथड है। तो इसमें हम क्या करते हैं बच्चों कि सेमीकंडक्टर लेते हैं और ये फोर प्रोब्स हम यहाँ पे मेटल की जो प्रोब है उसमें बाहर के टर्म में आप करंट अप्लाई करेंगे कांस्टेंट, और वोल्टेज की वैल्यू को मेजर कर लेंगे टेम्परेचर को वेरी करके। जैसे टेम्परेचर को वेरी करेंगे कांस्टेंट करंट हम रखेंगे, तो कांस्टेंट करंट रखने पे हमें क्या है, वोल्टेज होगी वो वेरी होगी, जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा वोल्टेज कम हो गया, ठीक है, क्योंकि रेजिस्टिविटी जो है सेमीकंडक्टर की वो घटती है और कंडक्टिविटी जो है वो बढ़ती है जब आप टेम्परेचर को इंक्रीज करते हो। अब क्वेश्चन क्या बनेगा, what is semiconductor material? That material which have which have produce a current with a specific condition, कि जैसे हमने टेम्परेचर दिया, यहाँ पे ये क्या है, कंडक्शन, ये बैलेंस बैंड है और ये कंडक्शन बैंड है। जैसे हमने टेम्परेचर को इंक्रीज किया स्पेसिफिक कंडीशन में, तो यहाँ से चार्ज कैरियर जो बैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में चले जाएँगे, और ये इसको जब बैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड के बीच का जो गैप है that is basically energy band gap, और इसे हम फॉरबिडन एनर्जी बैंड गैप भी बोलते हैं। फॉरबिडन क्यों? क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन के लिए कोई भी चार्ज कैरियर के लिए कोई भी स्टेट अवेलेबल नहीं होती है। तो कंडक्शन बैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में जब, जब होल या इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं, ठीक है, तो इस, इससे हम क्या करते हैं, इससे हम एनर्जी बैंड गैप बोलते हैं, ठीक है। मेटल के केस में ये ओवरलैप होता है और इंसुलेटर के केस में ये बहुत ज्यादा होता है। इंसुलेटर के केस में, जैसे मेटल के केस में क्या है बच्चों, मेटल is a material, वहाँ पे हमारे पास ये बैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड का जो है वो ओवरलैप होगा, या फिर no gap, balance band and conduction band. Insulators में ये गैप जो बहुत ज्यादा हो, यदि, यदि ये जो गैप है, यदि एनर्जी बैंड गैप, यदि ये सिलिकॉन के केस में आपसे पूछ सकते हैं that is 1.1 electron volt, और जर्मेनियम के केस में 0.7 electron volt. And what is electron volt ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और इंसुलेटर में is greater than 0.5 electron volt insulator में, that is insulator. और 0 in case of metal and in case of semiconductor it is 1.1 electron volt in silicon in intrinsic, and germanium is 0.7 electron volt, and more than 0.5 electron volt that is the insulator, ठीक है। अच्छा, तो ये हम कैलकुलेट कर लेते हैं एंड फोर प्रोब मेथड से। तो फोर प्रोब मेथड में जो एनर्जी बैंड गैप ईजी का जो वेल नोन फार्मूला है that is basically 0.396 multiply by, ये कांस्टेंट है, ठीक है, that is equal to log resistivity upon 1000 by temperature. ये आपको याद होना चाहिए, ये कांस्टेंट है, एक well known formula energy band gap और रेजिस्टिविटी का। तो वोल्टेज और करंट तो आपको बच्चों मिल जाएगा, टेम्परेचर आप थर्मामीटर से कैलकुलेट कर पाएँगे, ठीक है। जो तो इससे हमें टेम्परेचर भी पता चल गया और वी और आई से हम जो है वो ए रो भी कैलकुलेट कर सकते हैं, जब हमें थिकनेस और विड्थ और the of the length of semiconductor हमें पता होगा, ठीक है। तो इस तरह से हम एनर्जी बैंड गैप जब लॉग रो, अब इन दोनों का स्लोप जो है ऐसे आएगा, लॉग रो और ये थाउजेंड बाई टी, इसके बीच का इस तरह का कर्व आएगा। आपको स्ट्रेट लाइन का कर्व आपको या बेस्ट फिटेड लाइन आपको ड्रॉ करनी है जो कि स्ट्रेट लाइन होना चाहिए, आपको पॉइंट जो, जोड़ने नहीं है। तो ये जो पोर्शन है, सपोज करो दो हमने पोर्शन लिए, तो ये जो y two minus y one upon x two minus x one, this ये हमारे पास ये हो गया, ये और ये y two minus y one, that is y two minus y one x two minus x one. तो आपको ये स्लोप आ जाएगा और ये स्लोप की वैल्यू को आप यहां पुट करोगे और उसको 0.396 से मल्टीप्लाई करेंगे, आपको एनर्जी बैंड गैप मिल जाएगा। जर्मेनियम के केस में it is 0.7 electron volt और सिलिकॉन के केस में 1.1 इलेक्ट्रॉन। और, और भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि what is intrinsic semiconductor, what is P type semiconductor, what is N type semiconductor, semiconductor क्या होता है, ये डेफिनेशन बिल्कुल आपको याद होनी चाहिए। ठीक है, अब एक और इसके बाद हम डिस्कस करेंगे कैरी फोस्टर ब्रिज। टू, ये एक और प्रॉपर्टी है, to calculate the specific, specific resistance of unknown material, unknown material using Carey Foster bridge. Carey Foster bridge ये मॉडिफाइड व्हीटस्टोन ब्रिज प्रिंसिपल है। अब इसमें क्या है, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस या फिर आप उसको क्या बोल सकते हैं या रेजिस्टिविटी भी बोल सकते हैं, उसकी डेफिनेशन आपको आपसे पूछ सकते हैं कि हम कैरी फोस्टर ब्रिज से, ठीक है, हम जो अननोन मटेरियल की रेजिस्टिविटी हमें कैलकुलेट करनी है। तो ये कौन सा इसका प्रिंसिपल क्या है, modified Wheatstone bridge principle, Wheatstone bridge principle सबसे पहले इंपॉर्टेंट है इसका प्रिंसिपल। अब व्हीटस्टोन ब्रिज क्या है कि हम ऐसा सर्किट बनाते हैं और ये नल पॉइंट मेथड से हम भी इसमें हम क्या करते हैं, यूज करते हैं। ठीक है, तो that is P Q and this is R and this is S, और ये हमारे पास गैल्वेनोमीटर है, और यदि P upon Q is equal to R upon S हो जाए तो क्या होगा बच्चों, तो यहां पे गैल्वेनोमीटर में नल पॉइंट मतलब जीरो डिफ्लेक्शन या फिर नल पॉइंट हमें बोलते हैं, वो हम मीटर ब्रिज में उस नल पॉइंट को सर्च करके एल वन और एल टू हम कैलकुलेट कर लेंगे। पूरा सर्किट आपको गिवन होगा, सब पी भी होगा, क्यू भी होगा, आर भी होगा, एस भी होगा। तो पहले हम क्या करेंगे कि हम यहाँ पे मीटर ब्रिज या पोटेंशियोमीटर का भी यूज कर रहे हैं, तो हम पोटेंशियोमीटर की वायर का रेजिस्टिविटी हम पहले कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ एस की जगह हम यहाँ पे कॉपर स्ट्रिप लगाते हैं। पहले दो टेबल आपके बनेंगे। फर्स्ट टेबल में हम कॉपर स्ट्रिप की हेल्प से मीटर ब्रिज जहां पे हम नल पॉइंट सर्च करते हैं, ठीक है, अंडरस्टैंड। हम इस वायर की हम क्या करेंगे, रेजिस्टिविटी कैलकुलेट कर लेंगे। जब ये पता होगा, नोन होगा, तो हम क्या कर सकते हैं, that is P Q R and S. तो जब हमें इसका इस ये अननोन है, जब ये नोन हो जाएगा, इसकी रेजिस्टिविटी हमें मिल जाएगी that is x. तो उसकी हेल्प से हम इस कॉपर स्ट्रिप को हटा के अननोन वायर हम यहाँ पे लगा सकते हैं, और फिर हम अननोन वायर और का हम यहां से रेजिस्टिविटी जो है वो कैलकुलेट कर लेंगे। तो रेजिस्टिविटी है क्या? रेजिस्टिविटी जो है बेसिकली किसी मेटेरियल की बेसिक प्रो, प्रो, मतलब प्रॉपर्टी है, ठीक है, जो कि क्या है, रेजिस्टेंस पर यूनिट। तो इसमें हम बात करेंगे तो रेजिस्टिविटी के यदि हम बात करें, रो बात करें, that is pi R square L upon sorry width and thickness multiply by the length, ठीक है। तो pi R square W D upon L, ये हमें जो है वो इसको हम क्या बोलते हैं, रेजिस्टिविटी जो है वो हम यहाँ पे कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, तो स्पेसिफिक रेजिस्टेंस रेजिस्टिविटी क्या होती है और कैरी फोस्टर ब्रिज क्या होता है। कैरी फोस्टर ब्रिज आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो आप बोलते हैं कि it is a modified Wheatstone bridge bridge that is P Q R S, और कंडीशन नल पॉइंट की P upon Q is R upon S, R is the resistance है, ये पी क्यू आर एस ये गिवन है, चारों ही गिवन है। उसके बाद फिर हम इस एस की जगह अननोन वायर को रिप्लेस कर, कर लेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो आपको क्लियर होनी चाहिए। और जो हमारे पास रेजिस्टिविटी जो है वो मैं आपको बता दूं सही definition, that is pi R square upon L, और ये हमारे पास रेजिस्टेंस हम यहाँ पे के जो है वो कैलकुलेट कर लेंगे टेबल से, ठीक है। टेबल वन एंड टू ऑलरेडी मैं वीडियो अपलोड कर, कर रखा है, कैसे आपको के कैलकुलेट करना है सब कुछ मैंने वहां पे डिस्कस कर रखा है। रेडियस ऑफ द कॉइल आप सॉरी वायर आप जो है वो कैलकुलेट कर सकते हैं डायमीटर, ठीक है, स्क्रू गेज से, और लेंथ आप स्केल से मेजर कर सकते हैं। ये के जो है वो क्या है, resistance per unit length K pi R square upon L, ठीक है। तो ये सब चीजें हैं, थोड़ा सा ध्यान रखना है, फार्मूले आपको टिप्स में याद होने चाहिए। उसके बाद और भी एक्सपेरिमेंट हैं, जैसे कि एक हम बात करते हैं स्पेसिफिक रोटेशन। तो एक और एक्सपेरिमेंट जो हम करवाते हैं बच्चों आप लोगों को, that is ये आता है to calculate the, calculate the specific rotation of cane sugar solution. Cane sugar solution जो है वो ऑप्टिकल एक्टिव, एक्टिव मटेरियल है। तो using cane, cane sugar solution using polarimeter, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत इजी भी है बच्चों ये। तो ये कौन से प्रिंसिपल पे बेस्ड है? ये बेसिकली पोलराइजेशन, ये पोलराइजेशन प्रिंसिपल पे है। शुगर सोल्यूशन क्या है? ये एक ऑप्टिकल एक्टिव है। तो हम क्या करते हैं कि अच्छा पहले पोलराइजेशन होता क्या है, ये हमारे पास अनपोलराइज लाइट है, मतलब अनपोलराइज मतलब जो आमले सोर्स है वो क्या है, हर डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड का वाइब्रेशंस है बच्चों। तो इन एवरी डायरेक्शंस ये वाइब्रेट है, तो हम क्या करते हैं यहाँ पे पोलराइजर लगा देते हैं, जैसे निकोल प्रिज्म हो गया, बाई क्वार्ट्ज। तो वो क्या करता है, सारे के सारे इन एवरी जो डायरेक्शन में वो क्या करता है, कन्फाइन टू द सिंगल मतलब डायरेक्शन। जो ये इलेक्ट्रिक वेक्टर है वो क्या कर देता है, it is restricted into single direction. तो यहां से क्या करता है, ये सिंगल डायरेक्शन में क्या करता है, रिस्ट्रिक्ट कर देता है। सपोज करो हमने पहले वाटर लिया, तो वो वाटर is optical inactive, तो वो क्यों क्या करेगा, इसको रोटेट नहीं, ये हमारे पास एनालाइजर है, ये एनालाइजर है और ये पोलराइजर है। लाइट यहां से हमने एनालाइज की और एनालाइज करने के बाद हमें ये वाइब्रेशन मिली वाटर के में। अब हम शुगर का सोल्यूशन लेंगे किसी पर्टिकुलर कंसंट्रेशन का, तो क्या होगा, अब क्या शुगर सोल्यूशन क्या करेगा, उसको रोटेट करेगा। यदि बाई क्वार्ट्ज है तो लीवो एंड डेक्स्ट्रो, राइट उसको रोटेट करेगा और लेफ्ट भी करेगा। तो ये एंगल आपको कैलकुलेट करना है using main scale and vernier scale को यूज करके। अब ये एंगल आपको, क्योंकि ये तो वाटर है और ये शुगर सोल्यूशन है किसी पर्टिकुलर कंसंट्रेशन का, तो हम यहां से specific rotation theta L by C, L जो है वो डेसीमीटर में, कॉन्सेंट्रेशन जो है वो आपको गिवन होगा, ठीक है, कि 4 ग्राम इन 100 एम एल, ठीक है, अंडरस्टैंड। तो सीसी में भी तो थीटा आपको यहाँ से कैलकुलेट कर लेंगे, एल आपको गिवन होगा, सी आपको गिवन होगा, तो यहाँ से हम specific rotation of cane sugar solution calculate कर सकते हैं। अब इसकी एप्लीकेशन क्या है, सपोज करो मतलब कि हमारे पास यहाँ पे वाटर है, उसका हमने एंगल कैलकुलेट कर लिया, जैसे एक प्योर वाटर है, फिर हमने एक इम्प्योर वाटर जिसमें कि कुछ ऑप्टिकल एक्टिव सब्सटेंस है या नहीं है, तो उससे हम पता लगा यदि एंगल ज़्यादा होगा तो ज़्यादा इंप्योरिटीज उसमें हो, ठीक है। तो ये एक सेंसर की तरह भी हम इसको यूज करते हैं, ठीक है। अच्छा, अब लास्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट, तो आपको ये पोलराइजेशन, स्पेसिफिक मतलब रोटेशन क्या होता है, ये सारा प्रिंसिपल आपको याद होना चाहिए, ठीक है। अब एक और लास्ट हमारा जो एक्सपेरिमेंट है वो बेसिकली क्या है, हमें ये ऑलरेडी मैं, अ, आपको ड्रॉ करता हूं, हमें यहाँ क्या है, कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज की focal length calculate using nodal slide experiment, calculate the, calculate the focal length of, focal length of combination of lenses. ये ऑलरेडी मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूं। इसमें हम क्या-क्या क्वेश्चन पू-, पूछे जा सकते हैं, पूछ सकते हैं कि what is nodal slide, what is the focal length of lens, उसमें हम पूछते हैं कि what is कन्व-, कौन सा लेंस यूज करता है, that is basically convex lens. तो आप you should know the, uh, concave and convex lens के बीच का आपको डिफरेंस पता होना चाहिए, ठीक है। That is the your convex lens और ये हमारे पास है कनकेव लेंस। अब हम क्या करते हैं, दो लेंस कन्वेक्स लेंस का, इसका फोकल लेंथ एफ वन है, इसका एफ टू है। नोडल स्लाइड एक्सपेरिमेंट मतलब कि नोडल पॉइंट्स एक ऐसे कार्डिनल पॉइंट्स होते हैं जहां पे angular magnification should be unity, ठीक है, ये ध्यान रखना है, अंडरस्टैंड। तो इन कम्बी, ये डी है डिस्टेंस बिटवीन the two, तो इनका कंबाइंड फोकल लेंथ हम कैलकुलेट करते हैं one upon F one plus one upon F two minus D upon F one F two. यदि डी जीरो है तो ये हमारा फार्मूला जो है वो ये वाला जीरो, तो डिफरेंट डिफरेंट डिस्टेंस पे हम इसका focal length calculate, what is focal length, what is focal point, मतलब फोकस, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। F one F two calculate कर लेंगे और उसके बाद डिफरेंट डिफरेंट डी पे, that is four centimetre, six centimetre and eight centimetre पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारे पास क्रॉस वायर होती है और ये रिफ्लेक्शन आपको ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं मैं। तो ये, ये जो है वो बेसिक जो है वो आपके पास ये क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे जाते हैं। तो I think बहुत सारे क्वेश्चंस और भी हैं जो हम आप बच्चों को ध्यान रखना है, इसके, इससे रिलेटेड आपको कुछ भी आपको पूछ सकते हैं। तो इसके लिए आपको प्रिपरेशन करनी पड़ेगी वेल प्लान तरीके से, और होपफुली आपको बहुत मतलब यूज़फुल होगा ये वाला video. Thank you very much.